Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं कि हम इस तरीके की रेलिंग को SketchUp में किस तरीके से बना सकते हैं। ये इतनी सारी टाइप्स की रेलिंग्स हैं, कैसे हम बना सकते हैं, ये हम बनाएंगे मैज रेलिंग से। जो लास्ट मैंने बताया था आपको मैज स्टेयर, तो आज मैं आपको डिस्कस करूंगा मैज रेलिंग। ठीक है, मैज रेलिंग में क्या है कि इस टाइप की रेलिंग है जो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। मैज रेलिंग के लिए आपको जाना है विंडो एक्सटेंशन वेयर हाउस पे, और यहां से सबसे पहले आपको मैज रेलिंग को यहां से डाउनलोड कर देना है। फ्री ऑफ कॉस्ट है। मैज रेलिंग यहाँ पे आपको लिखना है, फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सटेंशन है जो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस टाइप के आपके एक्सटेंशन आ जाएगी जिसको आप इजीली डाउन इंस्टॉल कर सकते हैं। साइन इन करना पड़ेगा कंटिन्यू करने के लिए। इंस्टॉल करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे एक्सटेंशन मैनेजर पे जाके, यहाँ पे जाके आपको मैज रेलिंग इस तरीके से यहाँ पे देखने को मिलेगी। जो मैज रेल है ये आपको अनेबल कर देनी है। अनेबल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है और मैज रेल पे क्लिक करोगे तो आपकी मैज रेल यहाँ पे बननी स्टार्ट हो जाएगी। बनाना किस तरीके से है, अब मान लो मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कितने टाइप्स की आपकी रेलिंग्स हैं जो आप इसमें क्रिएट कर सकते हो। जैसे एक, दो, तीन, तीन टाइप्स की रेलिंग जो है जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है। बट इससे ज्यादा टाइप्स की अगर आपको रेलिंग लेनी है तो आपको वो परचेज करना पड़ेगा जो आपका मैज रेलिंग का सब्सक्रिप्शन है। उसके लिए मैज रेलिंग पे क्लिक करो तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेल टाइप आपका इतने सारे टाइप्स के हैं, बट हम जो फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हैं वो तीन ही हैं, ए, बी और सी टाइप की। डी टाइप की अगर यूज करोगे तो वो आपको बताएगा रेल इज अवेलेबल और पेड वर्जन पे ही आपका अवेलेबल है, तो आप उसे पेड कर परचेज कर सकते हो। मान लो मेरे को अब ए टाइप की रेलिंग बनानी है, ए टाइप है ये, बी टाइप है ये एंड सी टाइप है ये वाली जो आपकी ग्लास वाली रेलिंग है। तो यहां से आप डाल सकते हो कि रेल की हाइट आपको कितनी रखनी है, वो मैंने थ्री फीट यहाँ पे रखी। रेल टाइप मैंने ए रखा। रन ऑफसेट मैंने अभी के लिए जीरो कर दिया। Run offset and perpendicular offset ये दोनों मैंने जीरो किया। ओके, बनाने का तरीका क्या है कि आपको क्या करना है, एक मान लो या इतने पार्ट पे मेरे को बनानी है, एक यहाँ पे क्लिक करना है और जहां पे एंड करनी है वहां पे डबल क्लिक कर देना है, तो आपकी इस तरीके से रेलिंग बन जाएगी। ठीक है, मान लो मेरे को दो पार्टीशन देने हैं ऐसे पोल के, तो एक यहाँ पे क्लिक करो, एक सेंटर में क्लिक करो और थर्ड पॉइंट पे डबल क्लिक कर दो तो आपकी रेलिंग बन जाएगी। और मान लो मेरे को इससे ज्यादा पॉइंट्स करने हैं, दो, तीन, चार, पांच पोल लगाने हैं, तो या तो आप यहाँ पे क्लिक करते चलो, बट इससे क्या होगा कि आपके पर्टिकुलर पॉइंट इक्वल डिस्टेंस पे नहीं आएंगे। या तो आप इक्वल डिस्टेंस के अकॉर्डिंग इसको डिवाइड करके आप इसको कर सकते हो, या फिर दूसरा तरीका क्या है कि आप जब यहाँ पे बनाओगे रेलिंग तो यहाँ पे नीचे देखो कुछ ऑप्शन है। ऑप्शन में एक ऑप्शन है number plus E is equal to set a raise of pole. मतलब अगर मान लो यहाँ पे मेरे को क्लिक नहीं करना, मेरे को सिर्फ कर्सर लेके जाना है, मान लो मेरे को यहाँ पे चार पोल चाहिए तो आप प्रेस करो फोर ई एंटर, तो आप देखोगे चार पोल यहाँ पे आ जाएँगे। मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके मेजरमेंट को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हो फोर ई मैंने टाइप किया तो आपके चारों यहाँ पे आ गए, ठीक है। इसी के अंदर एक ऑप्शन आता है फोर एक्स का। फोर एक्स का मतलब है कि मान लो अब मैं यहाँ पे इस चीज को बना के दिखाता हूँ, यहाँ पे मेरे को चार पोल चाहिए, यहाँ पे दो चाहिए और फिर यहाँ पे चार चाहिए। इसमें आप क्या करोगे, इस पे क्लिक किया, आप मैज रेल यहाँ पे क्लिक करो और ए टाइप ही अभी मैं लेता हूँ, ओके। इस पे क्लिक किया, यहाँ पे सिर्फ कर्सर लेके गया। अब मेरे को फोर ई प्रेस नहीं करना। अगर मैं फोर ई प्रेस करके एंटर करता हूं तो ये बना देगा, मेरे को अभी बनाना नहीं है, मेरे को तो यहाँ पे पूरे पॉइंट्स लेके चलने हैं अभी। तो मैंने अंडू किया, यहाँ पे क्लिक करो, यहाँ पे कर्सर लेके जाओ और यहाँ पे प्रेस करो फोर एक्स एंटर, तो वो फोर पोल की लोकेशन दिखा देगा। अगर आपको बैक जाना है तो आप एस्केप कर सकते हो एक स्टेप बैक जाने के लिए, ठीक है, वरना आप क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे सिर्फ कर्सर लेके जाना है, टू एक्स एंटर, और फाइनली आपको यहाँ पे एंड करना है। अब मैं यहाँ पे प्रेस करूंगा फोर ई एंटर, तो आपका यहाँ पे इस तरीके से रेलिंग यहाँ पे बन जाएंगी। तो किसी भी टाइप की रेलिंग आप ऐसे क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। एक और ऑप्शन जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ वो स्टेयर में बताता हूँ। चलो सेकंड टाइप की स्टेयर में यहाँ पे रेलिंग बनाता हूँ। यहाँ पे मैंने लिया टाइप बी, ओके। अगर आप यहाँ पे बनाओगे, ये क्लिक किया, ये डबल क्लिक, ये आपका नंबर ऐसे बन गया। ये क्लिक किया, ये सेंटर, यहाँ पे डबल क्लिक, ये ऐसे बन गया। और ये क्लिक करके यहाँ पे सिर्फ कर्सर लाके आपने फोर ई एंटर किया तो आपकी चार रेलिंग इस तरीके से क्रिएट हो गई, चार आपके बालुस्टर्स के साथ। ऐसी ही थर्ड टाइप की आपकी रेलिंग है, टाइप सी, एक क्लिक, यहाँ पे डबल क्लिक इस तरीके से, यहाँ पे क्लिक, सिंगल क्लिक, यहाँ पे इस तरीके से। ज्यादा चाहिए तो क्लिक करो, कर्सर लेके जाओ और आपने मान लो थ्री ई एंटर किया तो आपका थ्री इस तरीके से क्रिएट हो जाएगी। क्लियर है? तो आप ऐसे यहाँ पे रेलिंग को क्रिएट कर सकते हो। अब मान लो मेरे को ऐसे राउंड में रेलिंग क्रिएट करनी है, तो मान लो मैंने इसको डिलीट किया, यहाँ पे क्लिक किया, रेलिंग लिया और यहाँ पे मान लो सी टाइप की रेलिंग या बी टाइप की रेलिंग मेरे को चाहिए, ओके करो और इन पॉइंट्स पे क्लिक करते चलो, बस लास्ट वाले पॉइंट पे डबल क्लिक कर देना है ताकि वो रेलिंग वहां से कंप्लीट हो जाए, ठीक है। उसके बाद आता है मान लो इस तरीके से स्टेयर पे लगानी है। अब स्टेयर पे दो चीजें आपको अच्छे से समझ में आएंगी। एक तो तरीका ये है कि आप इन पॉइंट्स पे क्लिक करो, मान लो सेंटर पे क्लिक कर रहे हो या इस पे कर रहे हो, तो मान लो मैंने इस पे क्लिक किया इस तरीके से और यहाँ पे डबल क्लिक कर दिया तो आपकी रेलिंग बन गई। अब जो आपकी रेलिंग बनी है तो आप देखो जहां पे आपने क्लिक किया था उसमें इस तरीके से बनी है। मेरे को चाहिए कि मान लो थोड़ा सा अंदर की तरफ बने, ठीक है। तो उसके लिए मान लो मैंने इसको डिलीट किया, दोबारा से रेलिंग लिया, यहां से मैं डाल सकता हूं दो चीजें हैं यहाँ पे, एक तो होता है रन ऑफसेट, एक होता है परपेंडिकुलर ऑफसेट। रन ऑफसेट क्या होता है कि मान लो मैंने दो इंच का रन ऑफसेट लिया, इससे क्या होगा कि मान लो आप एक लाइन लगाते हो यहाँ पे, और यहाँ पे आप रेलिंग लेते हो दो इंच के रन ऑफसेट के साथ, तो यहाँ से बनाना स्टार्ट करोगे ना तो आप देखोगे इससे दो इंच इधर ले लेगा वो, इधर जाओगे इधर लेगा, दो इंच इधर लेगा, और यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आप देखो उस लाइन से दो इंच इधर और दो इंच इधर आपकी आ गई, ठीक है। ये होता है रन ऑफसेट। अब इस चीज को मैं स्टेयर में कैसे यूज कर सकता हूँ? मान लो मैं यहाँ पे रेलिंग ले रहा हूँ, दो इंच का मैंने रन ऑफसेट लिया, या फिर मान लो तीन इंच का मैंने रन ऑफसेट लिया। अगर मैं इस कॉर्नर पे क्लिक करूँगा तो आप देखो उसके तीन इंच बाद वो पॉइंट आएगा। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक, यहाँ पे और यहाँ पे डबल क्लिक करो, देखो जहाँ पे पॉइंट लिया था उसे तीन इंच आगे ऑफसेट आया। अब मैं चाहता हूं कि तीन इंच आगे भी आ जाए और दो इंच अंदर की तरफ भी आ जाए, तो जो अंदर की तरफ का ऑफसेट है वो मैं लूंगा with the help of perpendicular offset. तो मान लो मैंने यहाँ पे ले लिया, तीन इंच ही ले लिया मान लो, ओके। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे, यहाँ पे। अब देखोगे आप जो आपकी आ रही है ये बाहर की तरफ आ रही है, मेरे को अंदर की तरफ चाहिए। अब यहाँ पे आपके काम आएंगे एरो कीज। एरो से आप लेफ्ट एरो प्रेस करो तो वो अंदर की तरफ, दोबारा प्रेस करोगे बाहर की तरफ स्विच हो जाएंगी, और यहाँ पे डबल क्लिक कर दो तो आप यहाँ पे देखोगे तीन इंच यहाँ से और तीन इंच यहाँ से आपकी स्टेयर इस तरीके से आ जाएगी और railings आ जाएंगी इस तरीके से। तो ऐसे करके आप अपनी railings को क्रिएट कर सकते हो, कैसा भी सरफेस हो, कुछ भी हो, वो आप रेलिंग यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। और जो तीन फीट का हाइट है वो आप देख सकते हो, इस वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट तक आपकी तीन फीट की हाइट रहेगी। कितनी भी आप हाइट ले सकते हो, बाद में आप इसे एडिट कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। तो ये था किस तरीके से आप ये सब रेलिंग क्रिएट कर सकते हो। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।